हाँ तो दोस्तों, Shyam Metalics एंड एनर्जी के क्वार्टर वन के नंबर्स आ चुके हैं, तो उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि Shyam Metalics एंड एनर्जी के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, यहाँ पे कंपनी ने अराउंड 1.8 रुपीज़ का डिविडेंड डिक्लेयर किया है, तो यानी कि अगर आपके पास 100 शेयर्स हो तो आपको यहाँ पे एक सौ अस्सी रुपये का डिविडेंड मिलेगा। अब अगर हम रेवेन्यू की बात करेंगे तो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में आठ परसेंटेज से रेवेन्यू का नंबर यहाँ पे कंपनी का बढ़ा है और ये नंबर आया है three thousand two hundred and twenty three crore पे। लेकिन जो नेट प्रॉफिट का नंबर है वो यहाँ पे चार परसेंटेज से गिरा है और ये नंबर आया है चार सौ तेरह करोड़ पे। तो देखा जाए तो यहाँ पे ज़्यादा रेवेन्यू अर्न करने के बाद भी अगर प्रॉफिटेबिलिटी गिर रही है तो ये दिखाता है कि जो प्राइसेस कम हुए हैं उसकी वजह से यहाँ पे मार्जिन कम होते हुए हमें नजर आ रहे हैं। अब अगर हम यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे अराउंड थर्टी परसेंटेज से रेवेन्यू का नंबर कंपनी का ग्रो हुआ है। लेकिन एट the same time अगर हम देखेंगे जो नेट प्रॉफिट का नंबर है वो यहाँ पे टेन परसेंटेज से कंपनी का गिरा है। तो ऑल ओवर अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे अगर हम नंबर वाइज अगर हम बात करेंगे तो जितना ज़्यादा स्टॉक गिरा है उसके कंपेरिजन में यहाँ पे इतना ज़्यादा बैड नंबर्स हमें कंपनी के नज़र नहीं आते हैं। लेकिन देखिए अराउंड थर्टी परसेंटेज से अगर रेवेन्यू के नंबर्स बढ़े तो वहाँ पे नेट प्रॉफिट मार्जिन पे काफ़ी ज़्यादा इंपैक्ट हमें पड़ता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि इन वे अगर हम देखेंगे अराउंड बारह से तेरह परसेंटेज के मार्जिन से भी कंपनी के हमें नजर आ रही हैं और जो जो कि पिछले साल अराउंड पंद्रह से सोलह परसेंटेज के लगभग थे, यानी कि अराउंड दो से तीन पर, दो से तीन परसेंटेज से यहाँ पे मार्जिन कंपनी के कम हुए हैं। तो देखिए तीन सौ दस रुपये पे ये स्टॉक अभी ट्रेड हो रहा है, जहाँ तक मुझे ध्यान है लगभग साढ़े चार सौ या पाँच सौ रुपये का इसका ऑल टाइम हाई है। तो वहाँ से अगर हम देखेंगे एक अच्छा खासा करेक्शन हो चुका है और नीचे साइड में जहाँ तक मुझे ध्यान है अराउंड दो सौ साठ या दो सौ सत्तर रुपीज़ के लगभग ये स्टॉक गया हुआ है। तो यहाँ पे आपने क्या करना चाहिए, तो देखिए सीधा लॉजिक है, अगर आपको मेटल साइकिल समझ में आती है, आपको कमोडिटी साइकिल समझ में आती है तो ये आपने यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए। बाकी मेरे ख्याल से एक पर्टिकुलर सेक्टर अगर आप अवॉइड करेंगे तो आपको समझ में नहीं आता है, तो मेरे ख्याल से उसमें कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन देखिए मैंने जहाँ तक मुझे ध्यान है, मुझे एक मेरे फ्रेंड ने बोला था कि अगर आपको कमोडिटी, कमोडिटीज के अंदर इन्वेस्ट करना है, यानी कि कमोडिटीज कंपनीज के अंदर अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो उन्हें तब इन्वेस्ट मत कीजिए जब उनके पी रेशियोज काफ़ी कम है, क्योंकि अगर उनके पी रेशियोज जब एकदम कम होते हैं तो आने वाले टाइम पे उनके जो मार्जिन होते हैं वो कम होने वाले होते हैं और जो उनकी प्रॉफिटेबिलिटी होती है वो कम होने वाली होती है। लेकिन उसके अंदर तब इन्वेस्ट कीजिए जब इनके पी रेशियोज काफ़ी ज़्यादा है, यानी कि अराउंड अगर आप देखोगे, अगर हम ऑन एन एवरेज अगर हम स्टील कंपनीज के पी रेशियोज की अगर हम बात करेंगे तो एक से दस के पी रेशियोज पे ये कंपनी ट्रेड होती है। और अगर कोई कंपनी दस के, यानी कि जब पूरा एज अ होल पूरा सेक्टर अगर दस से पी से ज़्यादा अगर ट्रेड हो रहा है तो वहाँ पे डेफिनेटली अगर देखा जाए तो आने वाले टाइम स्टील कंपनीज के लिए अच्छा हो सकता है। तो ये पर्टिकुलर कोई लॉजिक नहीं है, लेकिन आपका ये ध्यान होना चाहिए कि जब भी स्टील कंपनीज के दस के ऊपर के पी रेशियोज होते हैं और वहाँ पर एज अ होल अगर इकोनॉमिक आउटलुक अगर, अगर अच्छा बन रहा होता है तो वहाँ पे स्टील कंपनीज के लिए वो काफ़ी बेनिफिशियल रहता है। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि श्याम मेटेलिक के क्वार्टर वन के जो नंबर्स हैं वो आपको अच्छे समझ में आ गए होंगे। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.